आज़ादी के बाद 1947 से पहले का भारत अब दो हिस्सों में बढ़ चुका था। दूसरे हिस्से का नाम पाकिस्तान दिया गया था। यह पाकिस्तान भी दो हिस्सों में बटा हुआ था, जहां आतंकियों और तानाशाहों को पनाह दी जाती थी, यानी पश्चिमी पाकिस्तान, तो दूसरा वो जहां पश्चिमी पाकिस्तान द्वारा अपने ही लोगों की हत्या और बलात्कार जैसे संगीन जुर्म किए जाते थे। पाकिस्तानियों ने इस हिस्से को पूर्वी पाकिस्तान नाम दिया था। आज़ादी के बाद समय की उठापटक जारी रही और फिर साल आया 1970। पूर्वी पाकिस्तान में आम चुनाव के नतीजे आ चुके थे। आवामी लीग के नेता शेख मुजीबुर रहमान के माथे जीत का सेहरा सज चुका था, पर रहमान को पश्चिमी पाकिस्तान सरकार द्वारा बंदी बना लिया जाता है। यहीं से कहानी शुरू होती है bangladesh के विजय दिवस की। नए राष्ट्र की मांग के साथ पूर्वी पाकिस्तान के बड़े नेता शेख मुजीबुर रहमान पूर्वी पाकिस्तान के आम चुनाव में जीत का पताका फहराते हैं, पर कराची में बैठे तानाशाह याया खान को यह रास नहीं आता। लिहाजन शेख मुजीबुर रहमान को जेल में डाल दिया जाता है और बड़ी तादाद में वहां के पाकिस्तानी सैनिक आम लोगों को मौत के घाट उतारने लगते हैं। इस घटना के बाद नए राष्ट्र की मांग हवा में आग की तरह फैलने लगती है। दो हिस्सों में बटे पाकिस्तान के बीच रिश्ते और ख़राब होने लगते हैं। हालात इतने बिगड़ जाते हैं कि वहाँ की सेना लड़कियों के साथ रेप कर उनके परिजनों से भी उनका रेप कराने लगती है। 30 लाख से ज़्यादा लोगों को जिंदा कटवा दिया जाता है तो 4 लाख से ज़्यादा महिलाएं बलात्कार की भेंट चढ़ जाती हैं। लोग बड़ी मात्रा में पलायन करने लगते हैं। एक साथ 10 लाख लोगों के शरण होने से भारत पर अंतर्राष्ट्रीय दबाव बढ़ने लगता है। लिहाजन भारत को इस मामले में हस्तक्षेप करना पड़ता है। उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी तत्कालीन जनरल सैम मानेकशॉ से बात कर सेना को युद्ध के लिए तैयार होने का आदेश देती हैं, पर बदलते मौसम को ध्यान में रखकर मानेकशॉ ऐसा करने से मना कर देते हैं और प्रधानमंत्री से सही समय का इंतजार करने को कहते हैं। यह सही समय था 3 दिसंबर 1971, जिस दिन पाकिस्तान चुपके से भारत पर हवाई हमला करता है। पाकिस्तान द्वारा भारत पर किया गया हवाई हमला इतना खतरनाक होता है, इतना खतरनाक होता है कि भारत का एक सैनिक भी नहीं मरता। पर युद्ध के इंतजार में बैठे भारत को पाकिस्तान पर हमला करने का एक वाजिब कारण मिल जाता है। पूर्वी पाकिस्तान के अंदर bangladesh के लिए लड़ रही मुक्ति वाहिनी के साथ देने भारत की तीनों सेनाएं पहुंचती हैं। युद्ध के हर मकाम पर पाकिस्तान परास्त होता जाता है। आग की लपटों से घिरी कराची पीएनएस गाजी में जमींदोज होने के बाद अमेरिका को मदद के लिए पुकारती है। अमेरिका भी पानी में युद्ध करने में पारंगत सातवां बेड़ा भेज अपने दोस्त पाकिस्तान का साथ निभाता है।
पाकिस्तान की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता। ठहाकों से पूरा पाकिस्तान सरोबार हो उठता है, पर इसके हंसी के ठहाके चीख में बदल जाते हैं। इसकी खबर पाकिस्तान को ज़रा भी नहीं लगती। अमेरिका के सातवें बेड़े का स्वागत करने के लिए यहाँ जय और वीरू की जोड़ी पहले से खड़ी रहती है। रूस के चालीसवें बेड़े को देख अमेरिका भारत को सलाम कर चुपचाप निकल जाता है। अब युद्ध क्षेत्र में बच जाता है तो बस निहत्था हारा हुआ पाकिस्तान, अपने किस्मत को कोसता हुआ पाकिस्तान, जो अपने खाए हुए को ना निगल पाता है और ना ही उगल पाता है। उसके सामने कोई रास्ता बचता है तो बस आत्मसमर्पण का। लिहाजन 13 दिसंबर 1971 को जनरल नियाजी अपने नब्बे हज़ार सैनिकों के साथ भारत के सामने आत्मसमर्पण कर देते हैं। फिर विश्व के मानचित्र पर एक नया देश उभर कर सामने आता है, जिसका नाम रखा जाता है bangladesh. आपको बता दें कि विजय दिवस केवल सैन्य विजय का दिन नहीं है, बल्कि न्याय, मानवाधिकार और उत्पीड़ितों की रक्षा के प्रति भारत की प्रतिबद्धता का प्रतीक है। यह भारतीय सशस्त्र बलों की वीरता, स्वतंत्रता और लोकतंत्र के सिद्धांतों के प्रति उनके अटूट समर्पण के प्रमाण के रूप में खड़ा है। हर साल विजय दिवस पर राष्ट्र उन बहादुर सैनिकों को श्रद्धांजलि देता है जिन्होंने एक नेम काम के लिए अपने जीवन का बलिदान दे दिया। इस दौरान विभिन्न श्रद्धांजलि समारोहों का आयोजन किया जाता है, जिसमें पुष्पांजलि समारोह, परेड और सशस्त्र बलों की अदम्य भावना का सम्मान करने वाले कार्यक्रम शामिल होते हैं। विजय दिवस राष्ट्र की सामूहिक स्मृति में गौरव और श्रद्धा के दिन रूप में अंकित है। यह न्याय के लिए किए गए बलिदानों और भारतीय सशस्त्र बलों को परिभाषित करने वाली स्थायी भावना की याद दिलाता है। संपूर्ण Shabd Sanchi परिवार की तरफ से सभी देशवासियों को और सैनिकों के परिवारजनों को विजय दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। लेकिन यार वो तो पठान मतलब वो सरोबोर सराबोर।